दोस्तों गिनी चुनी राजय सरकार ही बंपर सरकारी सिखशक भरती निकाल रही है एक लाग से भी जादा पदो पे बंपर सरकारी सिखशक भरती हैंज दोस्तों बड़ी खुश कबरी है बिलकुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की चाहेगी आप वीडियो को शुरूर से लेके आखे तक जरूर से जरूर देखें और आलो और इंडिया लेवल से कावर्मेंट टीचर्स रिकूर्टमेंट से जुड़े लेटस्ट अपटेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर लें दोस्तों जैसे की वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि सिर्फ गिनी चुनी राज्य सरकार ही बंपर सरकारी सिक्षक भरती निकाल रही है राजस्थान में पिछले सालों में कितनी बड़ी भरती आई है मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा सरकारी सि सिक्षक भरती की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी और उसके बाद एक और बड़ी खुश खबरी आएगी निकल के जो की है कुछ इस परकार से ये देखिए दोस्तों मुख्यमंत्री ने किया मंथन विभाग को तयारी शुरू करने का निर्देश सिक्षकों की एक और जल्द अक्तूवर नौंबर में आएगा विग्यापन जी दोस्तों सेप्टम्बल चल रहा है अक्तूवर नौंबर मतलब इसी साल में हमें एक और बंपर सरकारी सिक्षक भरते का विग्यापन बिहार सरकार की तरफ से देखने को मिलेगा अभी रिक्रूट्मेंट का प्रो पूलों में सिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए आने वाले समय में होने वाले भरती के लिए सिक्षावी भाग को तयारी शिरू करने को कहा है माना जा रहा है कि अक्तूवर या नौंबर में नई बहाली का विग्यापन जारी हो सकता है इस कड़ी में गुरुवार को प्रोफेसर चंदर सेकर और सिक्षाई भाग के अपर मुख्या सचीव के के पाठक की बैठक हुई मुख्या मंत्री ने सिक्षाई भाग में रिक्त सिक्षकों के सभी पद जल्द भरने के निर्देश दिये यह बरती बिहार लोग सेवा आयो के जर्गिये होगी सूतरों के मताबिक सीम ने सिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंदर सेकर वा सिक्षाई भाग के अपर मुख्या सचीव से कहा है कि बीपीस्टी के तरफ से वरतमान सिक्षक नियुक्ती की प्रक्रिया पूरी होने के दतकाल बाद सिक्षक नियोजन की एक और तयारी कराएं हर हाल में सिक्षकों की कमी को पूरा करना है तो दोस्तों बड़ी खुशकबरी आ गई है और भी कोई अप्टेट आएगी इससे जुड़ी हुई वो भी सबसे पहले हम आपको प्रोवाइड कराएंगे